Lalu और Tejaswi से मुलाकात के बाद Graduate Chai Wali को वापस मिला ठेला। Graduate chai wali के नाम से फेमस Patna की प्रियंका गुप्ता के स्टॉल को नगर निगम ने वापस लौटा दिया है। जी हां, डिप्टी सीएम Tejaswi यादव से मिलने के बाद Graduate Chai Wali प्रियंका गुप्ता को उनका चाय का स्टॉल मिला। गुरुवार को Patna नगर निगम ने अतिक्रमण हटाओ अभियान के तहत प्रियंका गुप्ता का स्टॉल उठाकर जब्त किया था, जिसके बाद प्रियंका गुप्ता रोती हुई डिप्टी सीएम Tejaswi यादव और Lalu यादव से मिलने पहुंची थीं। Tejaswi यादव से मिलने के बाद प्रियंका गुप्ता ने कहा कि उन्हें निगम के डिप्टी कमिश्नर ने आश्वासन दिया और उन्होंने लाइसेंस भी लिया है। Tejaswi यादव ने अभी कहा है कि आप मेरे नाम से एक प्रार्थना पत्र लिखकर दीजिए, फिर आगे देखते हैं। अब डिप्टी सीएम Tejaswi यादव की पहल पर स्टॉल वापस मिल गया है। आपको बता दें कि प्रियंका गुप्ता बिहार के पूर्णिया जिले की रहने वाली हैं और वाराणसी के महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से कॉमर्स में स्नातक किया है। सरकारी नौकरी की तैयारी करने के बाद भी जब नौकरी नहीं मिली तो प्रियंका ने चाय का स्टॉल लगाया। प्रियंका की दुकान Graduate Chai Wali पर साउथ फिल्मों के सुपरस्टार विजय देवरकोंडा और भोजपुरी फिल्मों की स्टार अक्षरा सिंह भी चाय पीने पहुंच चुकी हैं। प्रियंका को शोहरत मिली, लेकिन अब Patna नगर निगम ने उन पर कार्रवाई कर दी है। प्रियंका ने कहा कि उन्होंने अधिकारियों से गुहार लगाई कि उन्हें थोड़ी मोहलत दे दी जाए ताकि वो पैसे जमा कर अपनी दुकान ले सके, लेकिन फिर भी उनके स्टॉल को हटा दिया गया। उन्होंने कहा, लोग कहते हैं कि Graduate Chai Wali तीन लाख रुपए कमाती है, लेकिन मेरा उस हिसाब से खर्च भी होता है। प्रियंका ने कहा, मैं तीन लाख रुपए महीने का नहीं कमाती क्योंकि मार्केट डाउन चला गया है।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।